बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपने कदम जमाना किसी भी अभिनेता या अभिनेत्री के लिए आसान बात नहीं है। अपनी एक्टिंग से दर्शकों को प्रभावित करके उनके दिलों में बसने का हुनर बहुत कम एक्टर्स को आता है। वहीं बात अगर नब्बे दशक की करें तो गोविंदा को उस समय का सुपरस्टार माना जाता था। गोविंदा न केवल बेहतरीन अभिनेता बल्कि एक शानदार डांसर भी हैं। गोविंदा ने अपने फिल्मी करियर में हीरो, कुंवारा आदि जैसी सुपरहिट फिल्मों में काम किया और अपनी अलग पहचान हासिल की। बहरहाल आज हम बात गोविंदा की नहीं बल्कि उनके साथ काम कर चुकी एक ऐसी अभिनेत्री की करने जा रहे हैं, जो एक समय में अपने मोटापे के चलते और एक्टिंग के चलते सबको हंसा हंसा कर लोटपोट करती थी। बदल चुका है गुड्डी का लुक। दरअसल यह अभिनेत्री कोई और नहीं बल्कि खिलाड़ी, चमत्कार, आशिक आवारा, शोला और शबनम और बीवी नंबर एक जैसी फिल्मों में अपनी हास्य भूमिकाओं के लिए जानी जाने वाली अभिनेत्री गुड्डी मारुति हैं। लगभग 20 साल पहले गुड्डी मारुति को किसी पहचान की जरूरत नहीं थी, लेकिन अब उनकी लुक पहले जैसी नहीं रही बल्कि अब तो उन्हें पहचाना भी मुश्किल हो गया है। आज हम आपको गुड्डी की कुछ ऐसी तस्वीरें दिखाने जा रहे हैं जिन्हें देखकर आप भी एक बार हैरान रह जाएंगे और सोचने को मजबूर हो जाएंगे कि भला कोई इतना कैसे बदल सकता है। इन दिनों गुड्डी मारुति 60 साल की उम्र के पड़ाव पर पहुंच चुकी हैं। समय के साथ हर इंसान की लुक बदल जाती है। ऐसे में गुड्डी का चेहरा भी अब पहले जैसी चमक धमक वाला नहीं रहा। खबरों की माने तो गुड्डी के लगातार बढ़ते वजन के चलते उन्हें फिल्मी दुनिया से हाथ धोना पड़ा था, लेकिन इसके बावजूद भी उन्होंने कहीं हार नहीं मानी और छोटे पर्दे पर काम कार्य की शुरुआत की। आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि इतनी उम्र होने के बाद भी गुड्डी ने बाकी लोगों की तरह बिस्तर पर आराम फरमाने को पहल नहीं दी, बल्कि अपने पैरों पर खड़े रहकर अपने घर को चलाना शुरू किया। आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि गुड्डी मारुति का जन्म 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। गुड्डी का असली नाम ताहिरा परब है। उन्हें गुड्डी मारुति नाम मनमोहन देसाई ने दिया था। गुड्डी ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत एक चाइल्ड एक्टर के रूप में की। उस समय गुड्डी की उम्र केवल 10 साल की थी। गुड्डी ने अपनी पहली फिल्म जान हाजिर है से ही दर्शकों के दिलों में घर कर लिया था। गुड्डी ने अपने फिल्मी करियर में लगभग सत्तानवे फिल्मों में काम किया, जिनमें से खिलाड़ी, दुल्हे राजा, शोला और शबनम, आशिक आवारा, बीवी नंबर वन आदि उनकी प्रमुख फिल्में हैं। गुड्डी ने छोटे पर्दे के मशहूर शो डोली अरमानों की में भी अपना बेहतरीन अभिनय किया था। एक लंबे गैप के बाद गुड्डी ने साल 2015 में हिंदी फिल्म हम सब उल्लू हैं से वापसी की। इस फिल्म में गुड्डी के रोल को काफी सराहा गया। बतौर कॉमेडियन लोगों को हंसा पाना ही हर कॉमेडियन की सबसे कठिन परीक्षा मानी जाती है, लेकिन गुड्डी इस परीक्षा में खरी उतरी और बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब हुई।